Hello friends, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज का हमारा टॉपिक है व्यक्तित्व का मापन। व्यक्तित्व का मापन तथा व्यक्तित्व मापन की जो विधियां हैं, सभी विधियों के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने व्यक्तित्व का अर्थ, व्यक्तित्व की परिभाषा और व्यक्तित्व विभिन्नता के बारे में संपूर्ण जानकारी प्रदान कर चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे तो चैनल में जाके आप देख सकते हैं। शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व मापन की बहुत से विधियों का प्रतिपादन किया है। इन विधियों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटकर समझा जा सकता है। जो व्यक्तित्व मापन की विधियां हैं, इनको दो भागों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहले आती हैं प्रक्षेपण विधियां और दूसरी हैं अन्य विधियां। यदि प्रक्षेपण विधियों की बात की जाए तो इसमें जो विधियां हैं वो है T A T, C A T, I B T, S C T, F W A T, P F T, P D T, D P T और सी पी टी। ये सभी विधियां जो हैं ये प्रक्षेपण विधियों के अंतर्गत आती हैं तथा अन्य विधियों में अन्य विधियों को दो भागों में बांटा गया है, जिसे हम पहले आत्मनिष्ठ या इसे व्यक्तिनिष्ठ विधियां भी कहते हैं। दूसरा है वस्तुनिष्ठ विधि। आत्मनिष्ठ विधियों में आत्मकथा विधि, व्यक्ति इतिहास विधि, प्रश्नावली विधि और साक्षात्कार विधि आती है, जबकि वस्तुनिष्ठ विधि में निरीक्षण विधि, समाज मिति विधि, निर्धारण मापनी, परिस्थिति परीक्षण और शारीरिक परीक्षण, ये विधियां आती हैं। आपको इसमें ये ध्यान रखना है कि कौन सी विधि किसके अंतर्गत आती है। जैसे प्रक्षेपण विधियों में ये सारी विधियां आती हैं और वह आत्मनिष्ठ में ये विधियां, वस्तुनिष्ठ में ये सारी। अब इन विधियों के बारे में संपूर्ण डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रक्षेपण प्रक्षेपण का अर्थ क्या होता है। प्रक्षेपण शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग सिगमंड फ्रायड ने किया था, जिसमें प्रक्षेपण का अर्थ होता है अपनी बातों, विचारों, भावनाओं, अनुभवों आदि को स्वयं न बताकर किसी अन्य उद्दीपक या पदार्थ के माध्यम से अभिव्यक्त करना। ये हो गई प्रक्षेपण का अर्थ। प्रक्षेपण विधियों के माध्यम से हम अचेतन मन की बातों का ज्ञात करते हैं। प्रक्षेपण विधियां, प्रक्षेपण विधि का जो अर्थ होता है वो होता है अपनी जो बातें, विचारें, भावनाएं हैं ये स्वयं न बताकर किसी अन्य उद्दीपक या पदार्थ के माध्यम से हम व्यक्त करें। और जो प्रक्षेपण विधियां होती हैं इसमें हम व्यक्ति के अचेतन मन के बा, के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली हमारी विधि है टैट विधि, जिसे हम प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण विधि या कथा प्रसंग परीक्षण विधि या इसे विषय आत्मबोधन परीक्षण विधि भी कहते हैं। और आपको टैट का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, इसे थिएमेटिक अप्रिसेप्शन टेस्ट भी कहते हैं। टैट के ये सभी अन्य नाम हैं, ये नाम आपको याद रखने हैं।
T.A.T का जो निर्माण है मॉर्गन व मुरे मनोवैज्ञानिक ने 1935 ईस्वी में किया था। इस परीक्षण में कुल 31 कार्ड होते हैं, जिनमें से 30 कार्ड पर चित्र बने होते हैं तथा एक जो कार्ड होता है वो खाली होता है और 10 कार्डों पर 10 कार्ड पुरुष संबंधित होते हैं और 10 कार्ड स्त्रियों से संबंधित होते हैं और जो 10 कार्ड होते हैं उस पर स्त्री और पुरुष दोनों के चित्र बने होते हैं। अर्थात जो T.A.T परीक्षण होता है इसमें कुल टोटल हमें 31 कार्ड दिए जाते हैं, जिसमें से 30 कार्ड पे चित्र बने होते हैं। इन 30 कार्डों में 10 में पुरुष के चित्र बने होंगे, 10 में स्त्री के चित्र बने होंगे और जो 10 चित्र बनते हैं उसमें स्त्री और पुरुष दोनों के कॉमन चित्र होते हैं और एक कार्ड जो होता है वो खाली छोड़ दिया जाता है। तथा जो T.A.T परीक्षण था इसके जो प्रतिपादक थे वो मॉर्गन व मुरे द्वारा 1935 में इसका निर्माण किया गया। नेक्स्ट है 31 कार्ड में से 20 कार्ड का चयन किया जाता है। इन 20 कार्ड में से 19 कार्ड पर चित्र बने होते हैं और एक कार्ड खाली होता है, कार्ड नंबर 16। किसी एक व्यक्ति पर अधिकतम 20 कार्ड का एक क्रियान्वयन कर सकते हैं। प्रत्येक चित्र में अलग-अलग स्थिति दर्शाई जाती है। व्यक्ति को चित्र दिखाकर कहानी लिखने को कहा जाता है। ये बात हो गई T.A.T में जो कार्ड दिए जाते हैं उन कार्ड से रिलेटेड सारे पॉइंट। साथ में महत्वपूर्ण पॉइंट है जो एग्जाम के दृष्टि से आवश्यक है कि ये परीक्षण जो होता है T.A.T परीक्षण, वो व्यक्तिगत और सामूहिक दोनों रूप से प्रयोग किया जाता है और ये परीक्षण 14 वर्ष से अधिक बच्चों के लिए उपयोगी होता है। T.A.T के लिए T.A.T में कुल टोटल 31 कार्ड होते हैं, जिसमें से 30 कार्ड पे चित्र बने होंगे और एक कार्ड खाली छोड़ दिया जाता है। इसके जो प्रतिपादक थे T.A.T परीक्षण के वो मॉर्गन व मुरे थे तथा इसकी स्थापना 1935 को हुई थी। ये परीक्षण जो है व्यक्तिगत व सामूहिक दोनों रूप से होता है तथा इसमें 14 वर्ष से अधिक बच्चों के लिए ये उपयोगी होता है। T.A.T परीक्षण के बाद आता है C.A.T परीक्षण। C.A.T प्रक्षेपण विधि जो थी इसे C.A.T को हम चिल्ड्रेन एप्रिसिएशन टेस्ट भी कहते हैं। ये इसका फुल फॉर्म है और हिंदी में इसे बाल संप्रत्यक्ष परीक्षण भी कहते हैं। जो C.A.T परीक्षण था इसका निर्माण लियोपोल्ड ब्लैक द्वारा 1948 ईस्वी में किया गया तथा इसका विकास जो किया था वो डॉक्टर अर्नेस्ट क्रिस ने उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया था। तो इसमें आपको एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो निर्माण संबंधित होता है कि C.A.T के जनक कौन थे तथा इसकी स्थापना कब हुई। तो C.A.T के जनक थे लियोपोल्ड ब्लॉक और इसकी स्थापना 1948 ईस्वी में हुई थी। इसका full form children appreciation test है और इसे बाल संप्रत्य परीक्षण भी कहते हैं।
इससे रिलेटेड जो पॉइंट है, इसमें हमें 10 कार्ड पर जानवर के चित्र बने होते हैं तथा बालक को चित्र दिखाकर कहानी लिखने को कहा जाता है। ये जो परीक्षण होता है ये व्यक्तिगत व समूह दोनों रूप से प्रयोग किया जाता है, किंतु इसका जो समय काल होता है वो तीन से ग्यारह वर्ष के बच्चों के लिए होता है। जबकि जो TAT परीक्षण था, TAT परीक्षण में समय काल जो जो था वो चौदह वर्ष से अधिक बच्चों के लिए था, जबकि जो CAT परीक्षण है इसमें जो उम्र है वो तीन से ग्यारह वर्ष तक के बच्चों के लिए होता है। इसकी जो जनक थे, CAT परीक्षण के जनक लियोपोल्ड ब्लॉक थे और इसकी स्थापना 1948 ईस्वी में हुई थी। ये हो गए CAT परीक्षण रिलेटेड सारे पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है रोसा स्याही धब्बा परीक्षण विधि। रोसा स्याही धब्बा परीक्षण विधि को हम आईबीटी परीक्षण विधि या फिर इंक ब्लॉक टेस्ट भी कहते हैं। आईबीटी का पूरा नाम होता है इंक ब्लॉक टेस्ट, इस बात को ध्यान रखें। ये हो गया आईबीटी का फुल फॉर्म। इसके जो निर्माणकार थे, अर्थात इसके जनक आईबीटी जनक हरमन रोसा थे और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को हुई थी। इस परीक्षण में 10 कार्ड पर स्याही के धब्बे बने होते हैं। पांच कार्ड काले व सफ़ेद रंग के होते हैं तथा दो कार्ड काले, सफ़ेद व लाल रंग के होते हैं और तीन कार्ड जो होते हैं वो विभिन्न रंग के होते हैं। तो आपको जो इसमें ध्यान रखना है वो है कि आईबीटी का पूरा नाम इंक ब्लॉट टेस्ट है और इसे रोसा स्याही धब्बा परीक्षण भी कहते हैं और इसका निर्माण हरमन रोसी ने 1921 ईस्वी में किया था और इसमें कुल टोटल 10 कार्ड होते हैं जिसमें स्याही के धब्बे बने होते हैं। बालक को इसमें धब्बा दिखाकर आकृति के बारे में पूछा जाता है। ये परीक्षण केवल व्यक्तिगत रूप से प्रयोग किया जाता है तथा छोटे बच्चों के लिए अनुपयुक्त है। जबकि हमने TAT और CAT परीक्षण देखा तो वो व्यक्तिगत और सामूहिक दोनों रूप से थी, जबकि जो आईबीटी परीक्षण है वो केवल व्यक्तिगत रूप से होता है। नेक्स्ट परीक्षण है वाक्य पूर्ति परीक्षण। वाक्य पूर्ति परीक्षण को एससीटी परीक्षण भी कहते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है सेंटेंस कंप्लीटेशन टेस्ट। तथा वाक्य पूर्ति परीक्षण का जो निर्माण था वो पाइन एंड टेंडलर द्वारा 1930 ईस्वी में किया गया। वाक्य पूर्ति परीक्षण जो होता है वो 14 से 19 वर्ष तक के बच्चों के लिए उपयुक्त होता है तथा इस परीक्षण में अधूरे वाक्यों को पूरा करने को कहा जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं, मैं बहुत खुश होता है या होती है जब। आपको इसके आगे इस प्रकार से क्वेश्चन दे दिया जाएगा। इसके आगे आपको स्वयं भरना होता है कि आप आप इसमें क्या भरेंगे। मैं बहुत खुश होता हूँ जब मैं पढ़ता हूँ या खेलता हूँ। मेरे मित्र अक्सर मुझसे बहुत सारी बातें करते हैं या बहुत सारी चीज़ें मांगते हैं। आप इसमें कुछ भी भर सकते हैं। तो इस चित्र में ये जो वाक्य पूर्ति परीक्षण होता है, इसमें इस प्रकार से अधूरे क्वेश्चन दे दिए जाते हैं और इनको आपको पूरे करने होते हैं। इसके जो निर्माणकर्ता थे वो पाइन एंड टेंडलर थे और ये परीक्षण 14 से 19 वर्ष तक के बच्चों के लिए था। स्वतंत्र शब्द साहचर्य परीक्षण, जिसे हम एफ डब्ल्यू ए टी परीक्षण भी कहते हैं। F W A T full form होता है फ्री वर्ड एसोसिएशन टेस्ट। शब्द साहचर्य परीक्षण का सर्वप्रथम निर्माण जो था वो गाल्टन महोदय ने 1879 ईस्वी में किया था। इन्होंने 75 शब्दों की सूची तैयार की। व्यक्तिगत मापन के रूप से इसका सर्वप्रथम प्रयोग युंग द्वारा 1904 ईस्वी में किया गया और युंग महोदय थे, उन्होंने 100 शब्दों की सूची तैयार की थी। युंग की सफलता से प्रभावित होकर अमेरिका के एक वैज्ञानिक थे कैंट व रोजनेप्स, इन्होंने 1910 ईस्वी में तथा रैपापोर्ट ने 1946 ईस्वी में शब्द सहचर परीक्षण का निर्माण किया। इस परीक्षण के द्वारा व्यक्तिगत मापन के अलावा मानसिक रोगों का भी इलाज किया जाता है। जो एफ डब्ल्यू ए टी परीक्षण है, इसके जो निर्माणकर्ता थे या जनक थे, जनक थे गाल्टन महोदय तथा इसका निर्माण 1879 ईस्वी में किया गया। दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है इससे कि ये केवल एक व्यक्तिगत मापन होता है और व्यक्तिगत मापन के साथ साथ इसमें हम मानसिक रोगों को भी इलाज किया जाता है। ये हो गए एफ डब्ल्यू ए टी से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट पॉइंट। इसके साथ आप ये भी पॉइंट याद रखें। नेक्स्ट परीक्षण है तस्वीर कुष्ठा परीक्षण, जिसे हम पी एफ टी भी कहते हैं, अर्थात पिक्चर फ्रस्ट्रेशन टेस्ट। इसके जो प्रवर्तक थे वो थे रोजेनविग ने उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में इसकी खोज की थी। ये परीक्षण व्यक्तिगत व्यक्तित्व में कुंठा का मापन करता है। इस परीक्षण में कुल 24 कार्टून के तस्वीरों के कार्ड होते हैं, जिसमें से 24 जो कार्टून के तस्वीर होते हैं इसमें 12 कार्ड महिलाओं के लिए और 12 कार्ड पुरुषों के लिए होते हैं। तो जो तस्वीर कुष्ठा परीक्षण, जिसे हम पी एफ टी भी कहते हैं, इसकी जो खोज थी वो रोजेनविग ने उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में किया तथा तस्वीर कुष्ठा परीक्षण में हम व्यक्तित्व के कुंठा का पता लगाते हैं। इसमें कुल टोटल 24 कार्टून के तस्वीर होते हैं, जिसमें 12 कार्ड महिलाओं के लिए और 12 कार्ड पुरुषों के लिए होता है। नेक्स्ट परीक्षण विधि है मनोनाटकीय विधि। मनोनाटकीय विधि यानी साइकोड्रामा मेथड। मनोनाटकीय विधि के जो निर्माणकर्ता थे वो थे जे एल मोरेनो। जे एल मोरेनो ने उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में इस विधि की खोज की।
इस विधि में इन्होंने बताया कि पूर्व नियोजित तरीके से बालक अपनी भावनाओं का अभिव्यक्त करता है तथा बालक के अभिव्यक्त के द्वारा अचेतन मन की बातों का पता लगाकर उसके व्यक्तित्व का मापन किया जाता है। नेक्स्ट विधि है ड्रा ए पर्सन परीक्षण विधि। ड्रा ए पर्सन परीक्षण विधि के निर्माणकर्ता थे मेक होवन तथा इसकी स्थापना 1926 ईस्वी में किए गए। ये आपको याद रखना है कि ड्रा ए पर्सन परीक्षण के निर्माण अर्थात जनक कौन थे और इसकी खोज कब की गई। नेक्स्ट परीक्षण है cloud picture test. Cloud picture test की स्थापना स्टर्न महोदय ने उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में की थी। और ये सभी कैसी विधियां हैं? ये सभी प्रक्षेपण विधियां हैं, इस बात का भी ध्यान रखें। नेक्स्ट है, आपकी सभी प्रक्षेपण विधियां समाप्त हो चुकी हैं। अब विधियां आती हैं आत्मनिष्ठ या इन्हें व्यक्ति व्यक्तिनिष्ठ विधियां भी कहते हैं। सर्वप्रथम है आत्मकथा या अंतर्दर्शन विधि। आत्मकथा को ही अंतर्दर्शन विधि भी कहते हैं। इसके जो जनक थे वो थे विलियम वुंट और उनके शिष्य टिचनर। आत्मकथा और अंतर्दर्शन के विधि के जनक विलियम वुंट और उसके शिष्य टिचनर थे। ये एक प्राचीनतम विधि है। इसमें व्यक्ति स्वयं के बारे में लिखता है। वैज्ञानिक विधि नहीं होने के कारण आज इसके प्रयोग बहुत कम किए जाते हैं। अर्थात जो ये आत्मकथा या अंतर्दर्शन विधि है, इसके जनक विलियम वुंट और उनके शिष्य टिचनर हैं। ये एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट विधि है व्यक्ति इतिहास विधि या इसे हम जीवन वृत्ति विधि भी कहते हैं। व्यक्ति इतिहास विधि को ही जीवन वृत्ति विधि या केस स्टडी मेथड इंग्लिश में इसे हम कहा जाता है। जो केस स्टडी मेथड था इसके जनक थे टाइडमैन। टाइडमैन व्यक्ति इतिहास विधि, जीवन वृत्ति विधि और केस स्टडी विधि के जनक हैं। इसमें निदानात्मक अध्ययनों की सर्वश्रेष्ठ विधि है व्यक्ति इतिहास विधि। असामान्य बालक के निदान की सर्वश्रेष्ठ विधि यही है। समस्या के कारण को जानना निदान कहलाता है, जो कि मनोवैज्ञानिक की सहायता से किया जाता है। कारण को दूर करना उपचार कहलाता है, जो कि शिक्षा की सहायता से किया जाता है। अर्थात जो ये निदानात्मक अध्ययन की सर्वश्रेष्ठ विधि होती है, निदान निदान का अर्थ होता है समस्या के कारण को जानना, और समस्या कारण का जब हम ज्ञान ज्ञान हो जाता है तो उसके बाद उसका उपचार करते हैं, जिसे हम उपचारात्मक विधि भी कहते हैं। उपचारात्मक विधि में हम बालक के जो कमियां होते हैं उसको हम दूर करते हैं तथा ये कमियां हम शिक्षा के माध्यम से दूर किया जाता है। इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि बिना निदान के उपचार संभव नहीं है तथा सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो ये विधि है इस विधि के जनक कौन है? टाइडमैन महोदय हैं। नेक्स्ट विधि है प्रश्नावली विधि, या इसे हम कागज पेंसिल विधि या फिर व्यक्तित्व अनुसूची या व्यक्तित्व आविष्कार का विधि भी कहते हैं। जो प्रश्नावली विधि थी, प्रश्नावली विधि के जनक जो थे, प्रश्नावली विधि के जनक थे वुडवर्थ महोदय।
प्रश्नावली विधि के जनक हैं वुडवर्थ महोदय। और प्रश्नावली व व्यक्तिगत अनुसूची दोनों मिलती जुलती हैं, दोनों लगभग एक हैं। फिर भी अंतर के दृष्टिकोण से देखें तो प्रश्नावली के माध्यम से सभी प्रकार की सूचनाएं एकत्र की जाती हैं, जबकि व्यक्तित्व अनुसूची के माध्यम से विशेष रूप से व्यक्तिगत संबंधी प्रश्नों का उत्तर प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है व्यक्तित्व मापन के लिए सर्वप्रथम प्रश्नावली विधि का प्रयोग 1880 ईस्वी में गाल्टन महोदय ने किया था। जो व्यक्तित्व मापन की विधि है प्रश्नावली विधि, इसका सर्वप्रथम प्रयोग गाल्टन महोदय ने किया था। किंतु जो जनक माने जाते हैं वो जनक माने जाते हैं प्रश्नावली विधि के जनक हैं वुडवर्थ। नेक्स्ट विधि है साक्षात्कार विधि। साक्षात्कार विधि को अंग्रेजी में इंटरव्यू कहते हैं। साक्षात्कार के विधि के जनक थे जॉन डार्ले। इन्होंने कहा कि एक उद्देश्यपूर्ण किया गया वार्तालाप ही साक्षात्कार होता है। साक्षात्कार की शुरुआत अमेरिका से हुई थी। साक्षात्कार में आमने सामने होना जरूरी है। जब भी इंटरव्यू होता है तो दो व्यक्तियों को आमने सामने दोनों व्यक्ति होते हैं, तभी ये इंटरव्यू अर्थात साक्षात्कार हो पाता है। इसमें प्रश्नों की कोई बंधन नहीं होता और न ही कोई समय सीमा निश्चित होती है। साक्षात्कार को वार्तालाप का एक रूप भी माना जाता है। नेक्स्ट है वस्तुनिष्ठ विधियाँ। वस्तुनिष्ठ विधि के अंतर्गत सबसे पहले आती है निरीक्षण विधि, या इसे हम बहिर्दर्शन विधि या सार्वभौमिक विधि भी कहते हैं। निरीक्षण विधि के जो जनक थे वो थे वाटसन महोदय। इस विधि में सामने वाले व्यक्ति के व्यवहार का भिन्न भिन्न परिस्थितियों में अध्ययन करके निष्कर्ष निकाला जाता है कि विषय का व्यक्तित्व कैसा है। नेक्स्ट विधि है समाजमिति विधि। समाजमिति विधि के जनक हैं जे एल मोरेनो। इस विधि के द्वारा समूह की संरचना का अध्ययन किया जाता है तथा व्यक्ति की सामाजिकता के बारे में समाज के व्यक्तियों से जानकारी लेकर श्रेष्ठ, तटस्थ व निष्कृत व्यक्तियों का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट विधि है क्रम निर्धारण मापनी, या इसे हम रेटिंग स्केल भी कहते हैं। इसका सबसे पहले प्रकाशन गाल्टन ने अठारह सौ तिरासी ईस्वी में किया था। इन्होंने बताया कि इस कि इस परीक्षण में क्रम निर्धारण मापनी के माध्यम से आंकड़े एकत्र करके निष्कर्ष निकाले जाते हैं कि विषय कैसा है। नेक्स्ट है परिस्थिति परीक्षण। जिस व्यक्तित्व संबंधी गुण के बारे में जानना होता है उससे संबंधित आवश्यक परिस्थितियां कृत्रिम रूप से पैदा करके इसको डिलीट। और ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आज से आपका जो व्यक्तित्व टॉपिक है, व्यक्तित्व टॉपिक समाप्त होता है। व्यक्तित्व टॉपिक से संबंधित व्यक्तित्व का अर्थ, व्यक्तित्व के परिभाषाएं, व्यक्तित्व विभिन्नता और व्यक्तित्व की महत्वपूर्ण जो विधियां हैं उन सब के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। यदि आपने इनमें से कोई वीडियो नहीं देखा तो आप चैनल में जाके ये वीडियो देख सकते हैं। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।